हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। आज की वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है आपने, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। एंड तक देखिएगा वीडियो को बिना की बिना थोड़ा सा भी स्किप किए। ओके दोस्तों, आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसी Settings के बारे में बताने जा रहा हूँ जो Android में होती हैं। ज़रूरी नहीं है दोस्तों जैसे मैं बताऊँ वैसे ही हों, लेकिन हो सकता है कि अलग-अलग जगह हों। होंगी वो सारी Settings Settings के अंदर ही, Phone की Settings का ऑप्शन होता है उसके अंदर, किसी में कहीं होंगी किसी में कहीं, लेकिन उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेनी है। ओके दोस्तों, <clears throat> ये सेटिंग वो होती है दोस्तों जिनको आप जनरली यूज़ नहीं करते, जिनके बारे में शायद मे बी आपको पता ना हो। तो मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसी कुछ Settings के बारे में। ओके दोस्तों, तो आपको क्या करना है दोस्तों, अब मैं वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना, अब ये वीडियो असली कंटिन्यू यहाँ से होती है। ओके दोस्तों, सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है दोस्तों। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपके में, जैसे मेरे में यहाँ एडिशनल सेटिंग है, हो सकता है आपके में एडवांस हो तो किसी के में कुछ। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आपको चले जाना है। फिर एक ऑप्शन आएगा एसेसिबिलिटी का। ओके दोस्तों, किसी किसी को मैं डायरेक्ट आ जाता है एसेसिबिलिटी का ऑप्शन, तो आप वहाँ पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे कुछ Settings हमें मिलती है जिनके बारे में आपको एक एक करके बताऊंगा, जो कि बहुत गजब सेटिंग होती है Android की। ओके दोस्तों, जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, कैसे क्या करना है मैं आपको बताऊंगा। ओके दोस्तों, दोस्तों ये टॉक बैक एक सेटिंग होती है। ओके दोस्तों, जिसको आप एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी दोस्तों ये एप्लीकेशन ज़्यादातर उनके लिए यूज़ होती है। ये एप्लीकेशन यानी मतलब कहने का मतलब है ये सेटिंग जिन लोगों को दिखाई नहीं देता है या फिर मतलब अच्छे से थोड़ा कम दिखाई देता है या फिर जिनको थोड़ी प्रॉब्लम होती है। ओके दोस्तों, उनके लिए ये सेटिंग होती है। ओके दोस्तों, अब क्या है, इसको आप जैसे ही चालू कर देंगे आप सिर्फ वर्ड बोल के यहाँ पे काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है when TalkBack is on, it provides spoken feedback so that you can use your device without looking at the screen. This can be helpful for people who are blind or partially sighted. Okay दोस्तों, तो ये उनके लिए होती है, तो आप चाहें तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी सेटिंग होती है, अगर आप यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा भी और भी बहुत सारी सर्विसेज हैं, यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, बाहर आ जाते हैं। इसके अलावा सेलेक्ट टू स्पीक, ये स्क्रीन रीडर की तरह काम करती है। ओके दोस्तों, ये हियरिंग पावर पे काम करती है। प्रोवाइड बाई, जैसे कि यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे लिखा है when select to speak is on, you can tap specific item on your screen to hear them read read aloud. Okay दोस्तों, जैसा कि आपके समझ में आया होगा।
तो ये भी जो थोड़े बहुत ऐसा बोल सकते हैं जिनको सुनने में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, बोलने में थोड़ी सी मतलब दिखाई नहीं देता है, उन लोगों के लिए कुछ Settings यहाँ पे होती हैं। ये हर Android Phone में मिल जाती हैं। जैसे कि एक है टॉक बैक, दूसरी है आपको सेलेक्ट टू स्पीक। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा टेक्स्ट टू स्पीच आउटपुट भी होती है यहाँ पे सेटिंग, इसको भी अगर आप करना चाहें तो इसको भी कर सकते हैं। स्पीच रेट वगैरह आप बढ़ाना सच चाहते हैं, यानी कि अगर आपको थोड़ी थोड़ा स्लो बोलते हैं तो स्पीच रेट वगैरह आप यहाँ पे बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा बहुत सारी सेटिंग होती हैं। डिस्प्ले साइज़, डिस्प्ले साइज़ भी ये उन्हीं लोगों के लिए होती है जिनको थोड़ा छोटा दिखता है। ओके दोस्तों, जिनको थोड़ा आ, कम दिखाई देता है, ब्लाइंड नहीं बोलेंगे, थोड़ा छोटा दिखाई देता है, तो उनके लिए डिस्प्ले साइज़ का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। यहाँ पे आप स्मॉल साइज़ कर सकते हैं, लार्ज कर सकते हैं और एक्स्ट्रा स्मॉल कर सकते हैं। किसी किसी को बड़ा दिखता है तो उनके लिए ये सारी चीज़ें आप इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, मैग्नीफिकेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्यों दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। आप जैसे ही इसे ऑन करेंगे दोस्तों, यहाँ पे दो ऑप्शन हैं। ओके दोस्तों, हो सकता है आपके में कुछ अलग तरीके से हो, आपका अगर अलग Phone है, मेरा net Redmi Note five Pro है तो ऐस इस तरीके से आ रहा है। <clears throat> अब यहाँ पे दोस्तों ये सेटिंग ऑफ है, मैं कर दूंगा इसे ऑन। ओके दोस्तों, इसे दो तरीके से ऑन कर सकते हैं। एक तो ट्रिपल टैप पे जाके, एक अगर हम चाहें तो मैग्नीफाई कर सकते हैं बटन के थ्रू। ओके दोस्तों, मैग्नीफाई से दोस्तों आपको पता होगा मैग्नीफाई ग्लास आता है जिससे आप कोई भी छोटी सी छोटी चीज़ को बड़ा करके देख सकते हैं। इसी तरीके से आप अगर स्क्रीन पे जाएंगे और ट्रिपल टैप करेंगे, जैसे मैं ट्रिपल टैप करता हूँ तो इस तरीके से स्क्रीन हमारी जूम इन हो जाएगी और फिर ट्रिपल टैप करूँगा तो वो जूम आउट भी हो जाएगी। ओके दोस्तों, तो ये फीचर काफ़ी अच्छा है। ओके दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों मैंने काफ़ी फीचर बता दिए, तीन चार फीचर बता दिए, और कुछ फीचर बताता हूँ जो इसी में आते हैं। ओके दोस्तों, एक्सेसिबिलिटी में आते हैं। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं अपने पर्पज़ के लिए तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कलर करेक्शन, कुछ लोगों को दोस्तों कलर ब्लाइंडनेस वगैरह होती है तो उन लोगों के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे तीन तरीके के करेक्शन मोड है। ओके दोस्तों, रेड ग्रीन, रेड ग्रीन में भी दो तरीके के हैं। ओके दोस्तों, प्रोटेनोमोल, कुछ दोस्तों मुझे आइडिया नहीं है ये क्या चीज़ है, प्रोटेनोमली और ट्राइटेनोमली एंड ड्यूटेरानोमली। ओके दोस्तों, ये तीन तरीके के दे रखे हैं, इनको अगर आप यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये बेसिकली कलर ब्लाइंडनेस के ऊपर होते हैं। ओके दोस्तों, ये हो गया कलर करेक्शन। एक होता है कलर इन्वर्जन, इसको अगर आप ऑन करेंगे तो इस तरीके से ये ब्लैक स्क्रीन दिखाई देने लग जाएगी, क्योंकि कुछ लोगों को रात में दिखाई देता है, नहीं दिखाई देता है, तो उस तरीके से ये सेटिंग यहाँ पे दी गई है। लार्ज माउस कर्सर, कुछ लोग कर्सर का यूज़ करते हैं मोबाइल चलाने के लिए, तो ये सेटिंग उनके लिए है। देन आता है रिमूव एनिमेशन। एनिमेशन कुछ लोगों को दिखाई नहीं देता है, तो वो अगर आप चाहें तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं।
ओके दोस्तों, तो इस तरीके से और भी बहुत सारी सेटिंग है जिनको आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। एक है ऑटो रोटेट जो आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। ओके दोस्तों, पावर बटन एंड कॉल करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं पावर बटन से अगर करना चाहें तो। तो दोस्तों बहुत अच्छी अच्छी सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, जो इंपॉर्टेंट सेटिंग थी जिनके बारे में बता चुका हूँ और आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा आज की इस वीडियो को किस तरीके से किस तरीके से आपने फ़ायदा लिया होगा इस वीडियो से। तो अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों। और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके दोस्तों, बाय।